शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर थर्टी। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, डी डाल देंगे, क्लास सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज हम लोग अपने लेसन को आगे कंटिन्यू करते हुए पढ़ते हैं जंतुओं में जनन, ठीक है, इसी को ही हम आगे पढ़ रहे हैं। अब तक हमने निषेचन और उसके प्रकार के बारे में पढ़ा। अब हम जानेंगे कि निषेचन के बाद क्या होता है। तो अब देखिए, हमने जान हम जानते हैं कि निषेचन के बाद नर युगम और मादा युगम के संकलन से युग्मज बनता है, यानी उसका निर्माण होता है। जब दो मिलते हैं उसके बाद एक नया सेल का निर्माण होता है, ठीक है। अब आज हम जानेंगे भ्रूण का विकास, ठीक, यानी एक छोटे से बेबी का विकास कैसे होता है। तो देखिए यहाँ लिखा है, निषेचन के परिणाम स्वरूप युग्मजन बन जाता है जो भ्रूण में विकसित होने लगता है, ठीक है। अब यहाँ क्या लिखा है, युग्मजन बार बार विभाजित होकर, यानी वो टूटता रहता है। देखिए जैसे यहाँ आप देख सकते हैं, ठीक है, ये बार बार विभाजित होकर कोशिकाओं के गोले में बदल जाता है जिसे हम भ्रूण कहते हैं। अब क्या लिखा है, कोशिकाएं तब समूह बनने लगती हैं जो शरीर के विभिन्न ऊतकों और अंगों में विकसित होती हैं, यानी कि ये बार बार धीरे धीरे बढ़ने लगती हैं और फिर ये हमारे शरीर जैसा शेप लेना शुरू कर देती हैं। इस विकासशील संरचना को भ्रूण कहते हैं। विकासशील का मतलब क्या होता है, जो पूरी तरह से विकसित ना हो, धीरे धीरे विकसित हो रहा हो। तो देखिए यहाँ आपको दिखा दिया गया कि किस तरह से निषे निषेचन होता है, उसके बाद किस तरह से युग्मजन होता है और फिर किस तरह से यहाँ पे भ्रूण का विकास होने लगता है, ठीक। अब उसके बाद क्या होता है, देखिए भ्रूण गर्भाशय की दीवारों में रोपित होकर विकसित होता रहता है, ठीक, यानी कि ये अंदर ही अंदर बड़ा होने लगता है। गर्भाशय में भ्रूण का विकास होता रहता है। ये धीरे धीरे शरीर के अंग जैसे हाथ, पैर, सिर, आँख, कान, नाक, है ना, ये सारी चीज़ें विकसित होने लगती हैं, आदि का विकास होने लगता है, ठीक है। जब ये विकास होने लगता है तो क्या होता है, भ्रूण की वह अवस्था जिसमें शरीर के सभी अंग पहचाने जा सकते हैं, यानी पहले तो छोटा सा सेल होता है तब हमें समझ में नहीं आता, लेकिन जब लास्ट स्टेज होती है जिसके बाद हमें पता लगने लगता है कि ये वो बच्चे का हाथ होगा, ये उसका पैर होगा, तो जब हम उसको हर चीज़ को पहचानने लगते हैं तब वो गर्भ कहलाता है, ठीक है। और जब गर्भ का विकास पूरा हो जाता है तो नवजात शिशु की जन्म होता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ आपका लिखा है स्वयं को जांचिए। अब आपको ये अपने आप को जांचना है कि हमने जो पढ़ा समझ में आया या नहीं आया। तो पहला प्रश्न लिखा है कि एक युग्मजन और एक गर्भ के बीच में क्या अंतर है, लिखे। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं।
तो देखिए आपके जो दो अंतर हैं वो आप यहाँ से लिख सकते हैं कि युग्म निषेचन का परिणाम होता है, ठीक है, यानी युग्म जो है ये निषेचन के परिणाम स्वरूप बनता है, जबकि गर्भ जो है वो भ्रूण के विकास के बाद बनता है। तो दोनों में एक डिफरेंस ये हो गया और दूसरा डिफरेंस दोनों में ये है कि युग्मजन में जो अंगों की पहचान है वो नहीं हो सकती, ठीक है, वो बिल्कुल सेल होते हैं, जबकि गर्भ में हर अंग की पहचान की जा सकती है शिशु के, ठीक। तो इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ आपका अगला क्वेश्चन दिखा है, मादा के किस जनन अंग में भ्रूण का रोपण होता है, यानी कि जो भ्रूण है शिशु का छोटा सा है ना फीटस, वो किस पार्ट में बनता है। तो चलिए देखते हैं। तो आप यहाँ से लिखेंगे कि गर्भाशय में भ्रूण का रोपण होता है, लिख लेंगे। चलिए आगे पढ़ते हैं। अब यहाँ आपका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि परिभाषित करें भ्रूण को और गर्भ को, दोनों को परिभाषित करना है। तो चलिए दोनों का आंसर देख लेते हैं। तो देखिए आप यहाँ से लिखेंगे कि भ्रूण किसे कहते हैं कि युग्मजन बार बार विभाजित होकर कोशिकाओं के गोले में बदल जाता है जिसे हम भ्रूण कहते हैं, ठीक है। और गर्भ किसे कहा जाता है, भ्रूण की व्यवस्था जिसमें शरीर के सभी अंग पहचाने जा सकते हैं उसको हम गर्भ कहते हैं। लिख लेंगे आसानी से। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन है सही और गलत लिखे, ठीक है। तो ये आपका सही गलत से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं कि कौन सी चीज़ सही है और कौन से गलत। तो देखिए यहाँ लिखा है पहला, वह कोशिका जो मनुष्य में नए जीवन का प्रारंभ से युग्म कहलाती है, तो ये वाला सही होगा आपका। निषेचन के बाद अणु का एक पूर्ण एकाकी कोश, कोशिका में बदल जाता है, गलत, ठीक। निषेचन के परिणाम स्वरूप युग्म बनता है, ये वाली ठीक बात है। एक भ्रूण में एकाकी कोशिका से बनता है, नहीं, इसमें दोनों होती है, ठीक है। तो इस तरह से आपका पहला सही, दूसरा गलत, तीसरा सही, चौथा गलत कर लेंगे आप लोग। चलिए तो आज की वीडियो को हम ये खत्म करते हैं। आपको सारी वीडियो जल्दी से मिल जाएंगे, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्लेलिस्ट का इस्तेमाल करा करें। तो आज की वीडियो को ये खत्म करते हैं। आज की वर्कशीट में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ से लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.